Hi everyone, I am Dr. Mohammad Asif from Kara Hair Transplant and Aesthetic Clinic और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे hair graft density के बारे में while doing a hair transplant. ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग समझना चाहते हैं कि आ, किस स्टेज ऑफ हेयर लॉस में कितने ग्राफ्ट की उनको ज़रूरत पड़ने वाली है, वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो आपके हेयर ग्राफ्ट की जो डेंसिटी है उसको डिसाइड करते हैं। ये सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। सो, सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि hair transplant को किया कैसे जाता है। Hair transplant में मेनली दो स्टेप्स होते हैं। पहला है एक्सट्रैक्शन ऑफ हेयर, जो कि किसी एक डोनर साइट से किया जाने वाला है। दूसरा है इम्प्लांटेशन ऑफ हेयर, जहाँ पे जो एक्सट्रैक्टेड हेयर है इनको इम्प्लांट किया जाएगा, which is a bald area. So जो डोनर एरिया है उसमें सबसे ज़्यादा जो कॉमनली यूज डोनर एरिया होता है वो है बैक ऑफ द स्कैल्प, जो पूरे स्कैल्प का रफली 40% है। और आपके ज़्यादा से ज़्यादा results या 80% results आप कह लीजिए वो आपके इसी डोनर एरिया की स्ट्रेंथ पर डिपेंड करते हैं। अगर किसी कंडीशन में हमें और बालों की ज़रूरत है और ये डोनर एरिया इनफ नहीं है, बियर्ड से भी आप हेयर को हार्वेस्ट कर सकते हैं। जो तीसरा इंपॉर्टेंट डोनर एरिया होता है वो बॉडी हेयर होता है, जिसमें हम chest hair, leg hair, axillary hair इनको भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये सबसे लीस्ट प्रायोरिटी पे है। सो ओवरऑल अगर हम स्कैल्प हेयर की बात करें तो हम वहाँ से करीब करीब 4 से छः हज़ार हेयर ग्राफ्ट के आसपास एशियन पॉपुलेशन के अंदर हार्वेस्ट कर सकते हैं। बहुत रेयर कंडीशन ऐसी होती है जहाँ पे हमें 7 या 8 हज़ार हेयर ग्राफ्ट भी हमें आप, हमें वहाँ से मिल जाए। इसके अलावा जिसको पुअर डोनर एरिया कहा जाता है उसमें करीब 2 से ढाई हज़ार हेयर ग्राफ्ट ही मिल पाते हैं, वो भी एक डोनर एरिया होता है, लेकिन उसको हमें पुअर डोनर एरिया की कैटेगरी में रखना होता है। अगर बियर्ड हेयर की बात की जाए तो वहाँ से हम करीब करीब हज़ार से लेके ढाई हज़ार बाल तक आमतौर पर निकाल सकते हैं। और बॉडी हेयर में भी सिमिलर नंबर्स हज़ार से ढाई हज़ार हेयर ग्राफ्ट के आसपास हम लोग हार्वेस्ट कर सकते हैं। सो कुल मिला के हमारे पास मिनिमम डोनर एरिया अगर स्कैल्प का पकड़े 4000, बियर्ड का 1000 और बॉडी हेयर का 1000, तो 5 से छः हज़ार हेयर ग्राफ्ट जो है वो हमारे पास यूजुअली मिनिमम कैटेगरी में रखा जाए तो उतने डोनर एरिया के लिए अवेलेबल है। नाउ दूसरा स्टेप जिसको इम्प्लांटेशन बोलते हैं वो आपका बॉल्ड एरिया पे डिपेंड करता है। आमतौर पर जो हेयर लॉस है उसको 7 ग्रेड ऑफ हेयर लॉस में कैटेगराइज किया गया है। जो सबसे पहला है जिसमें सिर्फ साइड हेयर लॉस होता है, जिसको ग्रेड 1 बोलते हैं। ग्रेड सेकंड में हेयर लाइन रिसीडिंग थोड़ी सिग्निफिकेंट होती है। ग्रेड 3 में जो हेयर लाइन है वो काफ़ी डीप चली जाती है। ग्रेड 4 के अंदर आपका रफली हाफ ऑफ द स्कैल्प जो है वो एरिया कवर हो चुका होता है। ग्रेड, ग्रेड फिफ्थ के अंदर थिनिंग यूजुअली फ्रंट से लेके क्राउन एरिया तक का भी इन्वॉल्वमेंट हो चुका होता है। एंड ग्रेड 6 के अंदर सिर्फ कुछ ही बाल मौजूद रहते हैं और जो ग्रेड 7 है उसके अंदर कंप्लीट बॉल्डनेस फ्रॉम फ्रंट से लेके क्राउन तक वो हो जाता है। नाउ जब हम लोग hair transplant करते हैं तो हमें hair transplant करते हुए हेयर ग्राफ्ट की डेंसिटी उनके ग्रेड ऑफ हेयर लॉस पे डिसाइड करना होता है। सो, आ, आप समझें कि जो, जो सबसे पहला एरिया है वो है हेयर लाइन, जो रफली एक से लेके 4 सेंटीमीटर तक रहता है।
एक सेंटीमीटर आगे का ट्रांजिशन जोन, उसके पीछे जो तीन से चार सेंटीमीटर का जो हेयर लाइन density है वो रहती है। अब इसमें करीब से करीब दो से ढाई हज़ार ग्राफ्ट यूज़ होंगे आमतौर पर। दूसरा टेम्पल्स, जहाँ पे हम ढाई सौ से तीन सौ हेयर ग्राफ्ट के बीच में density रखते हैं। हेयर लाइन में density ज़्यादा रखने का पर्पस ये भी है कि हमें सी थ्रू प्रोसेस को अवॉइड करना है, जहाँ पे आप सामने से पीछे वाले बॉल्डिंग को देख पाएँ, गैप उतने ज़्यादा नहीं रखने होते हैं, इसलिए आपको हेयर लाइन के अंदर सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट density यूज़ करना है। जैसे ही हेयर लाइन फिनिश होता है then हम पहुँचते हैं फ्रंटल पार्ट पे, जहाँ पे करीब हज़ार हेयर ग्राफ्ट की रिक्वायरमेंट होती है। सो फ्रंट में ही करीब ढाई हज़ार हेयर लाइन के एंड हज़ार ग्राफ्ट ये मिला के टोटल तीन हज़ार ग्राफ्ट के आसपास आपका सिर्फ फ्रंट पोर्शन का रिक्वायरमेंट रहता है। फ्रंट पोर्शन जैसे फिनिश होता है उसके बाद हम मिड स्कैल्प पर जाते हैं, जहाँ पे करीब करीब दो हज़ार हेयर ग्राफ्ट की नीड हो सकती है। इसके बाद फिर क्राउन का एरिया है, वो depending on the size of crown वो हज़ार से लेके तीन से चार हज़ार ग्राफ्ट की भी रिक्वायरमेंट उसमें हो सकती है। तो अगर आप टोटल कैलकुलेट करें, अगर किसी को एडवांस स्टेज ग्रेड सेवन का हेयर लॉस है तो उसमें करीब से करीब आपको आठ से दस हज़ार हेयर ग्राफ्ट में जाके फुल कवरेज मिलेगा, जो हर किसी पर्सन के लिए वेरी कर सकता है। किसी में जिनका पुअर डोनर एरिया जहाँ से हम लोग सिर्फ दो या तीन हज़ार ही निकाल पा रहे हैं, उन उन सिचुएशन के अंदर आप इतना हाई density hair transplant नहीं कर सकते। तो उस सिचुएशन में हमें हेयर लाइन को थोड़ा ऊपर भी रखना होता है, शायद हमें density के साथ कंप्रोमाइज़ भी करना पड़े पीछे पीछे जाते हुए, जैसे क्राउन एरिया के अंदर, क्योंकि वो लीस्ट प्रायोरिटी पे है कॉस्मेटिकली। सबसे ज़्यादा जो प्रोफाइल यूज़ होती है वो फ्रंट प्रोफाइल यूज़ होती है, ऑब्लिक प्रोफाइल यूज़ होती है, जिसमें हमें फ्रंट में और मिडिल में सबसे ज़्यादा अपने हेयर ग्राफ्ट्स को यूज़ करना है। इससे रिलेटेड काफ़ी और भी चीज़ें हैं, जैसे age of a person, donor area की quality, colour of hair, curl of hair, ये सारे के सारे फैक्टर भी hair graft की density में बहुत अहम रोल पैदा करते हैं। So this is all about hair graft density in a hair transplant. If you have any further question, you can speak with us, you can write to us on our email, you can contact us on our WhatsApp number. Stay tuned with us. Have a good day.